दोस्तों, जो आपको GST INVOICE बनाता है और आपको समाधान प्लान में, फॉर एग्जांपल आपके सरकार का COMPOSITION प्लान में जो इनवॉइस बनाता है, उसके लिए दोनों अलग-अलग इनवॉइस नंबर्स किस तरीके से मेंटेन होती है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपने ये जो प्रोडक्ट है आपको दिखा, फॉर एग्जाम्पल सेल कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल शुगर, सक्रे, ठीक है जी, मैंने कैश कर दे रहा हूँ, उसको सेल कर रहा हूँ। आपको देखो इनवॉइस नंबर इधर आपको दिखाई देता है, मैं आपको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। ये नॉर्मल बिल मैंने बनाया, देखिएगा ये जो GST INVOICE नंबर है, GST INVOICE नंबर 26, ठीक है जी। और फॉर एग्जांपल मेरे को इधर देखो आ, सर, आ, मतलब समाधान प्लान का जो सेल है, फॉर एग्जांपल नॉन जीएसटी, तो उसमें फॉर एग्जांपल सही प्रोडक्ट है, आप सेलेक्ट कर देते हैं, ये नंबर वन से शुरू हो जाती है, देखिए, क्योंकि ये मैंने आ, ये वाला सेलेक्ट किया है, ठीक है जी, ऑप्शन कैश कर दिया मैंने और यस कर दिया। आप देखिए इसको इनवॉइस नंबर देखिए दोस्तों, है ना, ये इनवॉइस नंबर इस तरीके से आती है जीरो जीरो वन करके। अगर अगर वो आ, मतलब आपका नॉन जीएसटी का ही आपको मतलब समाधान प्लान का ही आपको सेम प्रोडक्ट और या दूसरा कोई प्रोडक्ट आपने सेल करते हैं, है ना, इस तरीके से सेल करती है, तो आपको देखो इधर कैश करके दिखा रहा हूँ मैंने, यस कर दीजिए, तो आपको इधर देखिएगा और ये जो है इनवॉइस जीरो जीरो टू में चला गया, ठीक है जी। और वापस आपको जीएसटी में इनवॉइस काटना होती है, इसको जीएसटी सेलेक्ट करिए, कोई भी सेम प्रोडक्ट सेलेक्ट करो या दूसरा प्रोडक्ट सेलेक्ट करो, नो प्रॉब्लम। आप इसको इनवॉइस करिए, आप मतलब वो जो पिछले वाला जो सीरियल चल रहा, चल रहा था उसी में आ जाएंगे, आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये जो जीएसटी 27 में आ चुका है, पहले 26 था, 27 में आ चुका है। तो इस तरीके से आपको मल्टीपल इनवॉइस नंबर एक साथ चला जाएंगे। इसमें और एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, जितना भी जीएसटी में आपको इनवॉइस करते हैं, काटेंगे आपको GST R one, GST R three B वगैरह रिपोर्ट में आ जाती है। और जो आपको समाधान प्लान में जो सेल इनवॉइस करती है आपको मात्र सेल रिपोर्ट्स में आ जाती है। तो दोनों ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। ये क्योंकि हमारे पास दोनों टाइप का कस्टमर आती है, जो जीएसटी का भी कस्टमर आता है यानी रेगुलर जीएसटी का भी कस्टमर आती है, जो सरकार का समाधान प्लान या COMPOSITION प्लान का कस्टमर भी आती है, और दोनों के लिए ये सॉफ्टवेयर सेम प्लेटफॉर्म यूज कर सकता है। Thank you.